ओम नमो नारायणाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna YouTube channel पर। दोस्तों, मिठाई बांटने के लिए हो जाइए तैयार, क्योंकि malmas में यह राशियां होने वाली हैं पुत्रवान और धनवान। malmas का महीना purushottam maas के महीने के नाम से जाना जाता है, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं वरदान दिया है। इस महीने में जो व्यक्ति पूजा पाठ करेंगे उनकी हर मनोकामना पूरी होगी। malmas में शुभ कार्य करना वर्जित माना जाता है, लेकिन उपाय और पूजा पाठ करना बेहद ही शुभ माना जाता है। आपकी कुंडली में दोष है, आपकी कुंडली में परेशानी है, ग्रहण की स्थिति ठीक नहीं है, जिसकी वजह से आपके प्रत्येक कार्य में रुकावट आती है, तो दोस्तों आपको malmas में यह उपाय करने चाहिए। उपाय के साथ साथ भाग्यशाली राशियों के बारे में भी जानकारी दे रहा हूँ। सबसे पहला उपाय, प्रतिदिन भगवान कृष्ण के सामने, भगवान शिव के सामने, पीपल वृक्ष के नीचे और तुलसी माता के सामने, साथ ही पितरों के सामने प्रदोष काल में दीपक जलाना आपको प्रारंभ कर देना है। ऐसा करने से पितृदोष दूर हो जाता है, काल सर्प दोष दूर हो जाता है, कुंडली में कोई भी दोष हो सारे दोषों की शांति हो जाती है और शीघ्र ही मनोकामना पूरी हो जाती है। अगर हमारे ऊपर ग्रहण की स्थिति ठीक नहीं है तो हमारे सभी कार्यों में रुकावटें आना शुरू हो जाती हैं। कर्म करने से भाग्य बदलता है, इसलिए प्रत्येक व्यक्ति को कर्म अवश्य करना चाहिए। जो व्यक्ति अधिकमास में भगवान कृष्ण का पूजन करते हैं, भगवान कृष्ण के सामने केले का फल, तुलसी पत्र चढ़ाते हैं और उन्हें खाते हैं, साथ ही पंचमेवा और मक्खन मिश्री का भोग लगा के खाते हैं, उनकी मनोकामना पूरी हो जाती है। जो व्यक्ति इस महीने में भगवान शिव का अभिषेक करते हैं और पांच बेलपत्र प्रतिदिन पीले चंदन से ओम नमः शिवाय लिख कर के शिवलिंग पर चढ़ा देते हैं, गेहूं और चावल के दाने के साथ में उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। इस महीने में अगर आप गौ माता का नियमित रूप से पूजन करते हैं, साथ ही पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के सात परिक्रमा या ग्यारह परिक्रमा प्रतिदिन करते हैं, कोई भी इच्छा बोल करके, तो आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाएगी। साथ ही पितरों का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। जो व्यक्ति तुलसी माता के सामने दीपक जला के तुलसी के पौधे में एक पीली कौड़ी, एक रुपये का सिक्का, चावल, हल्दी डाल देते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। दोस्तों, आपको ये उपाय जरूर करने हैं। अब मैं आपको राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। सबसे पहले है mesh rashi, जिनको पुत्र धन का बहुत बड़ा लाभ है, शीघ्र ही मनोकामना पूरी होगी। दूसरी है vrashabh rashi, तीसरी है Mithun Rashi, चौथी है singh rashi, पांचवी राशि है kanya rashi, छठवीं राशि है vrashchik rashi, सातवीं राशि है धनु राशि, आठवीं है kumbh राशि और नौवीं है मीन राशि। ये राशियां हैं जो इस महीने में बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम नमः शिवाय।